नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। चुनावी रणनीतिकार से नेता बने प्रशांत किशोर अक्सर तेजस्वी यादव पर हमलावर रहते हैं। इतना ही नहीं, वह Nitish Kumar को लेकर भी निशाना साधते हैं। लेकिन आजकल एक खास बात है कि प्रशांत किशोर भाजपा के लिए थोड़ा सॉफ्ट हो गए हैं। इसी बीच चुनावी रणनीतिकार के तौर पर पहचान रखने वाले प्रशांत किशोर ने भाजपा को लेकर बड़ी टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है कि आज भाजपा तमाम चुनाव जो है वो पीएम नरेंद्र मोदी के चेहरे पर जीत रही है। यह भाजपा के लिए बड़ी ताकत है तो यही उसकी सबसे बड़ी कमजोरी भी। प्रशांत किशोर ने बातचीत में कहा है कि भाजपा की यह सबसे बड़ी समस्या है कि उसकी पीएम नरेंद्र मोदी पर अत्यधिक निर्भरता है। यह पूछे जाने पर कि भाजपा का नेतृत्व पीएम नरेंद्र मोदी के बाद किसके पास होगा, तो उसका जवाब उन्होंने बड़े ही दिलचस्प अंदाज में दिया। तो आइए हम आपको बताते हैं कि उन्होंने क्या कहा। दरअसल पीके ने कहा कि मैं नहीं जानता कि उनके बाद कौन हाईकमान होगा, लेकिन जो भी होगा वह उनसे भी ज्यादा हार्डलाइनर होगा। इस दौरान प्रशांत किशोर ने भाजपा और जदयू के रिश्ते पर भी टिप्पणी की है। पीके ने कहा है कि भाजपा इसलिए Nitish Kumar को साथ लाई ताकि विपक्षी एकता को खत्म किया जा सके। उन्होंने कहा कि भाजपा तो पहले से ही जदयू को निगल चुकी है, यह बात खुद Nitish Kumar भी जानते हैं, लेकिन वह जो कुछ भी बचा है उसके सहारे कुछ और वक्त तक मुख्यमंत्री बने रहना चाहते हैं। वह 18 सालों से बिहार के मुख्यमंत्री हैं और अब यह उनकी पारी का आखिरी दौर चल रहा। इतना ही नहीं, भाजपा, कांग्रेस, टीएमसी समेत कई दलों के लिए काम कर चुके पीके ने कहा कि कांग्रेस आधार योजना पहले लेकर आई थी, लेकिन वह कभी भी इसका फायदा नहीं उठा पाई। इस स्कीम को भाजपा जनता तक लेकर गई, तमाम योजनाओं को आधार से जोड़ा गया और इसे भाजपा ने अपने कैंपेन का हिस्सा बना लिया। इससे उसका काफी फायदा हुआ। अब कांग्रेस इसके क्रेडिट की बात खुद करती है। पीके ने इस दौरान महिला मतदाताओं को भी बेहद अहम बताया है। उनका कहना है कि जाति और मंडल के नाम पर पुरुष आंदोलन करते दिखते हैं, लेकिन जब राम मंदिर की बात आती है तो महिलाएं नजर आती हैं। इस तरह महिला अलग ही वोट बैंक है। पीके ने यह भी कहा कि नरेंद्र मोदी लगातार अपनी छवि में बदलाव करते रहते हैं, यही बड़ी वजह है कि उन्हें चुनावी सफलता लगातार मिल रही। इसके अलावा पीके ने इस दौरान राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर भी कई सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि मैं लगातार कांग्रेस को यह सलाह देता रहा हूं कि वो नए अवतार में नजर आए, क्योंकि राजनीति भी शेयर बाजार की तरह होती है, यहाँ कोई एक दूसरे के मसले पर नहीं उछल सकता। आप कभी राफेल की बात करते हैं और कभी हिंदुत्व की, यह सब काम नहीं करेगा। आपको अपने एक मुद्दे पर टिकना होगा और उसे लेकर जनता के बीच जाना होगा और संदेश देना होगा। इतना ही नहीं, प्रशांत किशोर ने इस बातचीत के दौरान कई ऐसे मुद्दे भी गिनाए जिसमें कि भाजपा कमजोर नजर आई है, लेकिन प्रशांत किशोर ने साफ कहा है कि विपक्ष के पास भी कई सारे ऐसे मुद्दे थे जिसको सामने लाकर वह भाजपा को हरा सकती थी, लेकिन वह जो विपक्ष है उसके तरफ से इसका सदुपयोग नहीं किया गया।
चुनावी रणनीतिकार के तौर पर काम कर चुके प्रशांत किशोर अक्सर जो भविष्यवाणी करते हैं वह काफी हद तक सच हो जाती है और ऐसा ही एक बार फिर से प्रशांत किशोर ने दावा किया है कि आने वाले 2024 के loksabha chunav में भाजपा नरेंद्र मोदी को ही आधार बनाकर चुनाव लड़ेगी और एकमात्र नरेंद्र मोदी ऐसे हैं जो कि भाजपा को फिर से 2024 में भारी वोटों से जीत दिलाने में काम आएंगे। उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि भाजपा के लिए नरेंद्र मोदी एक फैक्टर हैं तो वहीं उनकी कमजोरी भी वह बन सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी के बाद जो भी भाजपा का हाईकमान होगा वह नरेंद्र मोदी से भी ज़्यादा हार्डलाइनर होगा। तो ऐसे में देखने वाली बात यह है कि भाजपा का हाईकमान आने वाले समय में कौन होता है और आपको क्या लगता है कि भाजपा की तरफ से नरेंद्र मोदी की जगह किसे हाईकमान का जिम्मा सौंपा जा सकता है? आप कमेंट करके हमें बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहें Capital TV Bihar. धन्यवाद।